तो hello friends, welcome back to my channel. मैं रूपम। तो चलिए आज का टॉपिक है मेरा दस से ऐसे ज़्यादा दस से ज़्यादा प्लांट मैं ऐसे कुछ बताने वाली हूँ जो कि अभी इतनी तपती हुई गर्मी में आप कटिंग लगा सकते हैं और वो हार्डी प्लांट है, बहुत जल्दी ग्रो भी हो जाते हैं और कोई केयर नहीं माँगता है। तो वही मैं आज आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले आपको ब्लूमिंग दिखा रही हूँ, उसके साथ साथ अपना मौसम दिखा रही हूँ। देखिए कितने वहाँ थोड़े से आज बादल घिरे हुए हैं और थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है। देखिए टेरेस थोड़ा सा भींगा हुआ है, थोड़ा सा मॉइस्चर बन गया है, कुछ ज़्यादा खास नहीं है। और आपको मैं दिखा रही हूँ बहुत सुंदर सा प्लांट पर ब्लूमिंग हो रही है। हिबिस्कस के प्लांट पर देखिए फ्लावरिंग पे छोटी छोटी बूंदें पड़ी हुई है, कुछ खास नहीं है। बादल करे हुए हैं, बहुत दिनों से बादल हो रही है लेकिन बारिश नहीं हो रही है। बादल भी अभी गरज रहे हैं देखिए। और देखिए कैसा बादल मतलब कि बारिश होता है। और हिबिस्कस में कलियाँ ही कलियाँ आपको देखिए कितनी प्यारी है। ऑर्गेनिक पोटाश देने पर देखिए क्या ग्रोथ आ रही है। और सबसे पहले मैं दिखा रही हूँ, देखिए इसमें ये वाले कटिंग से जो मैं लगाई थी ना, इसमें देखिए कलियाँ बन गई है फ्रेंड, कितने अच्छे से कलियाँ बन रही है, बहुत सुंदर से प्लांट की ग्रोथ चल रही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि आप कैसे लगा सकते हैं। तो सबसे पहले ये मैक्सिकन पिटूनिया मैं दिखा रही हूँ, जो कि इसकी फ्लावर की जो उम्र होती है एक ही दिन के लिए होती है, चौबीस घंटे के लिए। वो भी चौबीस घंटा ये प्रॉपर नहीं रहते हैं, क्योंकि इसकी जो ये फ्लावर खिलते हैं फिर देखिए इसकी हालत ऐसी हो जाती है, सूख जाते हैं, फ्लावर ब्राउन हो जाते हैं। तो आप इसको भी आप कटिंग लगाएँगे तो ये भी कटिंग से जल्दी प्रोपोगेट हो जाते हैं। कटिंग से ज़्यादा ये सीड्स से प्रोपोगेट होते हैं, जो कि बहुत आसानी से इसकी सीड्स बन जाती है। जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए यहाँ पे सीड्स देखिए फ्रेंड, ये देखिए दिख रही है ना आपको सीड्स। बस आप इसको ऐसे ही छीट गिरा दोगे कोई भी मिट्टी में तो ये आसानी से लग जाएँगे। दूसरा है देखिए ये मोसरोज सॉरी सनरोज, जो कि बहुत सुंदर सा ग्रीन और छोटी छोटी बूटियाँ वाली फ्लावर जो कि ग्रीन पत्तों के बीच में ये खूबसूरती बिखेरता है। तो इसकी भी कटिंग आप लगाएँगे तो बहुत ही अच्छे से ये प्रोपगेट हो जाता है। ये पत्तियों से भी आप इस तरीके से देखिए, मैं एक पत्तियाँ दिखा रही हूँ आपको। ये पत्ते के जो नोड एरिया है, नीचे वाले जो ये एरिया जगह है, इसको आप ऐसे मिट्टी में दबा देंगे तो ये आसानी से लग जाते हैं। और उसके बाद देखिए ये हार्ट रिंग, ये टर्टल वाइन, टर्टल वाइन की बेलें देखिए कितनी प्यारी लटक रही है और बहुत सुंदर सा ये प्लांट है, बहुत ही हार्डी प्लांट है, कोई केयर नहीं माँगता। बस आप एक बार इसकी इसको ले आ सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ से पिंच करके इसको, इसकी ग्रोथ को भी बढ़ा सकते हैं। यहाँ से वो सूट्स निकल जाएगा और ये वाले टिप को आप लगा सकते हैं, आसानी से ये लग सकते हैं। उसके बाद देखिए ये क्रिम्पिंग इंच जो कि मैं छोटे छोटे पॉट में लगाई हूँ और इसके इसकी भी ग्रोथ बहुत ही आसानी से लग जाती है। छोटे छोटे आप ऐसे टुकड़ों में इसको आप मिट्टी में दबा देंगे ना, देखिए इसकी रूट्स वगैरह यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ, थोड़ी दूर पड़ रही है, चलिए दूसरी जगह का प्लांट मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड देखिए उसके बाद फिर आपको मैं दिखाती हूँ, पहले थोड़ी सी ब्लूमिंग देख लीजिए, बहुत सुंदर सा। उसका देखिए ये है जेट प्लांट, इसकी भी कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। छोटा सा छोटा कटिंग, आप इतना छोटा भी कटिंग लगाएँगे, इतना छोटा भी कटिंग लगाएँगे रेत में तो ये आसानी से लग जाते हैं। तो बहुत जल्दी आप इसको प्रोपोगेट कर सकते हैं, बहुत तेज़ी से लगने वाला प्लांट है, कोई केयर नहीं माँगता है। जेट प्लांट में सावरिंग थोड़ी कम करें, अगर सावरिंग करेंगे ना तो उसके ऊपर क्या होगा ना, मिली बग का अटैक हो जाता है, तो साबरिंग से ये बचे, क्योंकि ये वज़न होने की वजह से ये प्लांट लद भी जाते हैं। तो थोड़ी बहुत गर्मियों में मैंने इसको सावरिंग कर दी थी, लेकिन देखिए प्लांट थोड़ी सी लद गई है ना, इसे मुझे कुछ सपोर्ट करना पड़ेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये है मोसरोज मोसरोज को परसुलेन, मोसरोज परसुलेन जो भी है वो अलग अलग देखिए यहाँ मोसरोज है, ये है परसुलेन। इसकी भी छोटी छोटी कटिंग लगाएँगे ना रेत में, या फिर ज़रूरी नहीं है मिट्टी में भी लगा दें, बहुत जल्दी से प्रोपोगेट हो जाता है। एक हफ्ते के अंदर ये अपनी रूट्स डेवलप कर लेता है और इसको आप अच्छे से पॉट में फिर से इसको रिपोर्ट कर सकते हैं और अच्छी अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड, आगे आपको मैं दिखा रही हूँ ये रियो प्लांट, बहुत सुंदर सा पत्तियों वाला प्लांट है, पीछे पर्पल कलर है, ऊपर ग्रीन कलर है, इतने प्यारे लगते हैं ना। मैंने देखिए छोटे से टोकरी में लगाई हूँ इसको और कितने अच्छे से ये प्रोपोगेट हो जाते हैं। बहुत जल्दी इसको डिवाइड करके लगाना आसान है और ग्रीन पत्तियों वाला प्लांट है, बस मिट्टी अच्छी चाहिए इसको और हार्डी प्लांट है। आप इसको लगाएंगे तो ये जल्दी से, बस डायरेक्ट आप किसी में इसको लगा दें, ऐसे नहीं कि रेत में, इसको तो रेत में भी लगाने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। आप इसको लगा दें और लगाने के बाद फिर ये देखिए ग्रोथ अपने आप स्टार्ट हो जाती है और बहुत जल्दी ग्रोथ करते हैं। आप इसको हैंगिंग लगा सकते हैं, छोटे छोटे टब में लगा सकते हैं, ज़्यादा बड़ा पॉट भी नहीं मांगता है, छोटा छोटा पॉट है। और इधर देखिए एक है लेमन ग्रास, लेमन ग्रास को भी आप बहुत ही अच्छे से देखिए, मैं तीन प्लांट इसमें डिवाइड हो गया है ना, और बहुत ही हेल्दी प्लांट, मतलब ये स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैं इसकी सुबह सुबह चाय पीती हूँ, थोड़े से लेमन का स्वाद आता है, अदरक का स्वाद आता है इसमें, बहुत ही अच्छा, और गैस वगैरह भी नहीं बनने देता है। तो आप इसको बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। और ये प्लांट को डिवाइड करके लगाने में भी आसानी है, बहुत अच्छे से ये लग जाता है और बहुत हार्डी प्लांट है। आप किसी तरह के भी मिट्टी में आप इसको लगा लेते हैं ना तो बहुत सुंदर से इसकी ग्रोथ हो जाती है। उसके बाद देखिए एक लाइन से यहाँ पे कोलियस है, कोलियस को भी अच्छे से लगा सकते हैं, ये भी बहुत अच्छे से प्रोपोगेट हो जाते हैं। और ये है क्रोटोन, क्रोटोन की भी कटिंग मैंने लगाई हूँ, आगे दिखाऊंगी आपको। यहाँ से देखिए इतना छोटा सा टिप आप लेंगे और इसकी कटिंग लगाएंगे तो ये आसानी से लग जाते हैं। और इसके बाद देखिए ये हरेलिया, ये भी मेरा कटिंग से लगा हुआ है। देखिए ग्रो बैग, ग्रो बैग में मैं लगाई हूँ, कितने अच्छे से मॉइस्चर बना हुआ रहता है और बहुत ही अच्छे से चलते हैं। तो चलिए इधर सारे मेरे कोलियस लगे हुए हैं एक लाइन से, देखिए कितने अच्छे से प्रोपोगेट कर सकते हैं आप। और बहुत सुंदर सा ये प्लांट है फ्रेंड, बहुत ही अच्छे से ये चलते हैं। तो इधर मेरे सारे हिबिस्कस के प्लांट हैं, बहुत ही अच्छे से। हिबिस्कस को भी अभी आप कटिंग से लगाएंगे ना तो ये भी लग जाएंगे, लेकिन थोड़ा ये समय लेता है। तो कोई नहीं फ्रेंड, थोड़ा सा जो जल्दी लगने वाला प्लांट है मैं वो दिखा रही हूँ आपको। और आगे बढ़ते हुए चलिए मैं दिखा रही हूँ आपको बहुत सुंदर सा प्लांट। इधर है सारे कोचिया का प्लांट, ये भी बहुत जल्दी से डेवलप कर क्लांचू का प्लांट, ये भी बहुत जल्दी डेवलप कर जाता है और बहुत ही आसानी से आप इसको प्रोपगेट कर सकते हैं। रेत में लगा दें, रेत में लगाने के बाद इसको बस सेडी एरिया में रखें। सेडी एरिया में रखने पर ये है ना बहुत ही अच्छे से इसकी ग्रोथ चलती है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ। देखिए इधर मेरे सारे कलांचू के प्लांट रखे हुए हैं एक लाइन से और सुंदर ग्रोथ चल रही है। थोड़ी सी क्लीनता इन्हें पसंद है बहुत ही अच्छे से। और देखिए मैं दिखा रही हूँ कितने अच्छे से ये सनरोज का प्लांट, देखिए कितने अच्छे से ये मेरे पॉली बैग में मैं कटिंग, छोटा सा कटिंग लगाई थी और लग चुके थे बहुत ही आसान तरीके से। और चलिए मैं दिखा रही हूँ आपको, इधर देखिए ये है गोल्डन पोथोज मनी प्लांट जिसको बोलते हैं। इसकी भी एक छोटी सी टिप मैं दिखाऊँगी, कटिंग जो लगाई हूँ। और डायरेक्ट देखिए पूरी आ, मैं धूप में रखी हूँ फिर भी उसमें सूट्स आ गए हैं, तो इसको भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। इधर है पान की बेलें, पान की बेलें देखिए बहुत ही आसानी से प्रोपगेट कर सकते हैं। छोटा छोटा नोड एरिया, इसको भी आप यहाँ से छोटे छोटा नोड एरिया लेंगे, जो ज्वाइंट वाला जगह है वहाँ से उसको रेत में दबा दे, बहुत ही अच्छे से इसकी ग्रोथ होने लगती है और बहुत ही अच्छे से ये प्रोपगेट हो जाते हैं। तो चलिए आगे दिखाती हूँ फ्रेंड। बहुत सुंदर इधर मेरे सारे क्रिसैंथेमम रखे हुए हैं, बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं और बहुत सुंदर सुंदर सा प्लांट है। फिर देखिए ये पेनीवर्ट, पेनीवर्ट का एक छोटा सा इस तरीके से आप लेंगे ना, देखिए कुछ जंगली घास उसमें उग गया है, मैं इसको हटा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड इस तरीके से पेनीवर्ट के देखिए मैं छोटा सा एक पत्ता में एक ये वाला, ये वाला देखिए ऐसे यहाँ निकाल करके आप इसको लगा लेंगे ना, तो ये देखिए धीरे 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 फैल जाता है। बहुत सुंदर सा लुक देने वाला प्लांट है। और देखिए इसकी पत्तियाँ इतनी प्यारी होती है ना कि इनकी बात ही कुछ और है, बहुत सुंदर से। इधर देखिए एक ये है मनी प्लांट, इसकी भी कटिंग देखिए यहाँ पर कैसे निकली हुई है, इसको भी आप बहुत ही आसानी से प्रोपगेट कर सकते हैं। तो इसकी मिट्टी में ये टच हो गया था यहाँ देखिए मेरा मिंडाविला के प्लांट में, तो देखिए कितने अच्छे से इसकी पत्तियाँ हरी हरी आपको दिख रही है ना। उसके बाद देखिए ये है वाडरिंग जीहू, वाडरिंग जीहू को, जीहू को देखिए इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी पानी की कमी की वजह से ये पत्तियाँ थोड़ी इस तरह हो जा रही है, मतलब सूख जा रही है, लेकिन पानी इसको प्रॉपर चाहिए होता है। और बहुत देखिए एक छोटा सा, इतना छोटा सा भी आप ला करके देखिए फ्रेंड, इतना छोटा सा भी आप लगा लेते हैं ना, किसी मिट्टी में भी आप दबा देंगे ना तो ये सालों साल पूरे जीवन तक बना रहेगा। आपका जीवन खत्म हो जाएगा लेकिन ये प्लांट का जीवन कभी नहीं खत्म होगा। ये इतने मतलब कि जीवी प्लांट है, अब बहुत ही अच्छे से चलते हैं। तो ये देखिए बहुत सुंदर सा प्लांट है, ये आपके गार्डन से जाने वाला नहीं, गलती से भी आप इतना छोटा सा कहीं से ये टच भी हो जाता है ना, वहाँ से ये प्रोपोगेट हो जाता है। बहुत सुंदर सुंदर सा हार्डी प्लांट है। और इधर देखिए कुछ प्लांट मेरे टर्टल वाइन के यहाँ मैं लगाई हूँ। क्रिम्पिंग इंच देखिए कितने अच्छे से ये पूरे कवर कर लेता है। और ये देखिए एक गोल्डन, गोल्डन पोथोज की छोटी सी आपको दिख रही है ना, और यहाँ पे प्लांट है जो दिखाने में बन नहीं रहा है फ्रेंड। देखिए यहाँ पर ये आपको दिख रहा है, यहाँ देखिए छोटा सा निकला हुआ है, धुंधला दिख रहा है आपको, क्लीन कर देती हूँ। देखिए ये कटिंग लगाई थी, पत्तियाँ सूख गई है लेकिन बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं। उसके बाद देखिए ये है स्वीट पोटैटो वाइन, बहुत सुंदर से चलता है ये। इसका भी छोटा छोटा नोड एरिया, मैं छोटा कटिंग लेके आई थी और इसकी कटिंग बहुत सुंदर से चलती है। डार्क ब्राउन कलर का ये देखिए, ब्लैक ब्राउन बोल देंगे इसको, तो उसमें ये पत्तियाँ हैं, बहुत सुंदर से कलर। मैंने एक ही कलर का कॉम्बिनेशन मिला करके मैं रखी हूँ। और बीच में देखिए ये ऐसे ही नृत्य करते हुए ढोल बजाते हुए एक शोपीस रखा हुआ था, इसके बीच में मैंने इसको लगा दिया है। उसके बाद देखिए फ्रेंड नीचे पर क्रिम्पिंग इंच का ब्लूमिंग देखिए नीचे कितना ज़्यादा फैल गया है। ये प्लांट सबसे तेज़ी से फैलता है, बहुत ही अच्छा। देखिए इस तरीके से इसकी झाड़ें देखिए है ना? ये गर्मी के मौसम में एकदम हरे भरे होने वाला प्लांट है, बहुत सुंदर सा। इसकी पत्तियाँ खूबसूरती है, अगर नहीं भी आपके प्लांट जो भी बिगनर है, प्लांट नहीं है तो कहीं से भी ये कटिंग भी छोटा सा भी, इतना सा भी कटिंग आपको मिल जाता है ना, इतना छोटा सा भी, इससे भी ये बहुत सारे प्लांट आप इसको कर सकते हैं फ्रेंड। तो उसके बाद देखिए बहुत सुंदर सा प्लांट है, आप अच्छे से इसको केयर कर सकते हैं। इधर देखिए प्लूमेरिया प्लूमेरिया को मैंने कटिंग से लगाया है, कितने तेज़ी से इसकी कटिंग बढ़ रही है। बस मुझे लगता है कुछ दिनों में इसमें कलियाँ बनेगी और कलियाँ बनने के बाद बस मैं ग्रोथ के लिए थोड़ा सा पहले मैं कटिंग लगाई, कटिंग डायरेक्ट मैंने इसी मिट्टी में लगा दिया टब में और इसको लगाने के बाद ये इसकी देखिए ग्रोथ स्टार्ट हो गया बहुत तेज़ी से और उसके बाद मैंने कुछ दो चार दाने डीएपी के डाले हैं बस और कुछ भी नहीं डाली हूँ, बस प्रॉपर मैं पानी डालती हूँ और कुछ भी नहीं। बाकी सारे ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं। बादल गरज रहे हैं फ्रेंड, बादल गरजने में देखिए कितने अच्छे से मतलब कि थोड़ा नमी बना हुआ है, गर्मी थोड़ी कम हो गई है। यहाँ का आज मैंने साफ़ सफाई किया है अच्छे से, तो कुछ कुछ ऐसे ही प्लांट थे जो कि मैं आप लोगों से शेयर करी। इसी तरीके से आप कटिंग लगा सकते हैं। चलिए कुछ एक ड्रेसिना का प्लांट दिखाती हूँ जो कि मैं कटिंग से लगाई हूँ, वो भी बहुत जल्दी आसानी से प्रोपोगेट हो जाता है। तो फ्रेंड देखिए छोटा सा पॉट में मैं लगाई हूँ, देखिए कितना छोटा सा, दो से तीन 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 से तीन इंची का पॉट होगा, ज़्यादा बड़ा नहीं है। और मैं छोटा सा कटिंग लेके आई थी, देखिए कितनी आसानी से इसकी कटिंग चल गई है। और ये रेत में लगा हुआ है, देखिए आपको दिख रहा है ना, रेत में लगा हुआ है। इसको मैंने सोचा था मैं कि रिपोर्टिंग करूँगी, लेकिन मौसम हो गया है बारिश का, तो पता नहीं फ्रेंड देखिए क्या होने वाला है। अगर ज़्यादा बारिश होगी तो मैं रिपोर्टिंग के लिए रुक जाऊँगी, उसके बाद मैं फिर करूँगी इसको। और कुछ आज मैंने गुलदाउदी के कटिंग लगाए हैं येलो कलर के, तो चलिए लग जाएँगे तो अच्छी बात है, मैं सेव कर लूँगी, और नहीं लगेंगे तो कोशिश जारी है कटिंग लगाने की। और जरबेरा में देखिए एक फ्लावर कितने प्यारे खिले हुए हैं। तो इसी तरीके से मेरी ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी थोड़ी सी भी, तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को, मेरे चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर करिएगा फ्रेंड, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के लिए लेके आऊँगी और कोशिश करूँगी कि मेरी जो भी जानकारी मैं देती हूँ आप लोगों से, मतलब उसको आप अच्छे से यूज़ करें। और मेरे जैसे कि फर्टिलाइज़र वगैरह होते हैं, जो भी मैं आप लोग बताती हूँ वो अगर आपके फ़ायदेमंद हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात होगी, मुझे बहुत खुशी मिलेगी। और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं फ्रेंड, आप लोगों से बहुत मतलब जैसे कमेंट करते हैं ना बहुत मोटिवेशन मिलता है, तो इसके वजह से आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा, थोड़ा सा हिम्मत मिलता है कि नहीं मेरी वीडियो किन्हीं को तो अच्छी लगती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज कुछ ज़्यादा ही बोल दी उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। तो थोड़ी सी अच्छी लगी होगी तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा। तो okay friend, bye, thank you.